सो हेलो गाइज, आप सबका फिर से एक नए वीडियो पे स्वागत है। सो दोस्तों, इस वीडियो में आज बात करने वाले हैं झारखंड e kalyan scholarship के बारे में। जैसा कि दोस्तों आप सबको पता होगा कि Jharkhand e kalyan scholarship new session 2023-24 का जो फॉर्म है वो भराना 11 जनवरी से ही स्टार्ट हो गया है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाले हैं कि किस तरीके से आप अपने घर बैठे मोबाइल फोन से या फिर लैपटॉप कंप्यूटर जो भी आपके पास है उससे बिल्कुल फ्री में किस तरीके से Jharkhand e kalyan scholarship new session का फॉर्म को भर सकते हैं। इस वीडियो में आप लोगों को step by step full process बताने वाला हूँ। उससे पहले दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इसी तरह का इन्फॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल कर दें, ताकि इस तरह का इन्फॉर्मेटिव वीडियो जब भी मैं अपने चैनल पर अपलोड करूँ तो सबसे पहले आप तक पहुंचे। और दोस्तों इस वीडियो का आप लोग शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा ताकि स्कॉलरशिप का फॉर्म भरने में किसी भी तरह का कोई भी प्रॉब्लम ना हो, आगे आपका कोई भी दिक्कत ना हो। इसलिए दोस्तों आप लोग इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा। तो चलिए दोस्तों चलते हैं अपने मोबाइल फोन की स्क्रीन पे और आप लोगों को दिखाता हूँ कि किस तरीके से आप e kalyan scholarship new session 2023-24 का फॉर्म को भर सकते हैं। तो आप लोग बने रहिए, वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा।
तो दोस्तों इसके लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन के किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर लेना है और आपको यहाँ पर ब्राउज़र को ओपन करने के बाद सर्च बार में सर्च करना है e kalyan dot C G G dot G O V dot in. आप जैसे ही इतना सर्च करने के बाद इंटर पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देखते हैं कुछ इस तरीके से ई कल्याण का जो ऑफिशियल पोर्टल है वो पोर्टल यहाँ पर खुल करके ओपन हो जाएगा। और ऐसे मैं इस पोर्टल का Direct Link इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से डायरेक्टली आप इस पोर्टल पर आ सकते हैं। और आप जैसे ही इस पोर्टल पर आते हैं तो यहाँ पर देखते हैं आपको नीचे में बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिलेगा। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर स्टूडेंट लॉगिन का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, इंस्टीट्यूट कॉलेज रजिस्ट्रेशन 2023-24 का भी यहाँ पर देखने को मिल रहा है और इसी के साइड में बीएड सर्विस 2021-22 यहाँ पर जो है उसका भी ऑप्शन देखने को मिल रहा है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर आपका स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन का जो ऑप्शन देखने को मिल रहा है पोस्ट मैट्रिक 2023-24, आपको यही सेकेंड वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। आप जैसे ही स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन के ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देखते हैं इस तरह से अगला आपको पेज देखने को मिलेगा। और दोस्तों आप जैसे ही इस पेज पर आते हैं तो यहाँ पर नीचे स्क्रॉल डाउन करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन 2023-24 न्यू सेशन का जो रजिस्ट्रेशन का यहाँ पर पोर्टल है वो पोर्टल यहाँ पर खुल करके ओपन हो गया है। यहाँ पर देख सकते हैं फर्स्ट में स्टूडेंट आधार नंबर, आपका आधार कार्ड को यहाँ पर फिल कर देना है। स्टूडेंट नेम, आपका जो भी नाम होगा उसको यहाँ पर फिल करना है। इसके बाद डेट ऑफ बर्थ, आपका कौन सा जेंडर है, आपका मोबाइल नंबर, यहाँ पर सब कुछ डिटेल्स फिल करना है। इसके बाद आपको वेरीफाई आधार डिटेल्स के ऊपर क्लिक कर देना है। आप जैसे ही सब कुछ डिटेल्स को फिल करने के बाद वेरीफाई आधार डिटेल्स के ऊपर क्लिक करते हैं
तो यहाँ पर कुछ इस तरीके से एक पॉपअप आएगा, आधार डिटेल्स मैच सक्सेसफुली करके। इस पॉपअप को ओके कर देंगे और जैसे ही आप इसको ओके कर लेते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से अगला इंटरफेस खुलकर ओपन हो जाएगा। फर्स्ट में फादर नेम, ईमेल आईडी और पासवर्ड, कंफर्म पासवर्ड और जो कैप्चा दिया हुआ है नीचे में उस कैप्चा को फिल करने के बाद गेट ओटीपी के ऊपर क्लिक कर देंगे।
दोस्तों आप सबको बताना चाहता हूँ, यहाँ पर आप अच्छे तरीके से पासवर्ड को बनाएंगे और इसके बाद जो आप पासवर्ड फिल करेंगे वही पासवर्ड को कंफर्म पासवर्ड करेंगे और इसके बाद गेट ओटीपी के ऊपर क्लिक कर देंगे। दोस्तों आप लोग को यहाँ पर बता देना चाहता हूँ, इस पोर्टल में जो पासवर्ड यहाँ पर क्रिएट करना है, जो आपको पासवर्ड बनाना है, वो पासवर्ड में सबसे पहले आपको ए टू जेड में किसी भी एक लेटर को कैपिटल में फिल करना है और इसके बाद बाकी चार पाँच लेटर को यहाँ पर स्मॉल में फिल करना है और इसके बाद एक स्पेशल कैरेक्टर को फिल करना है, at the rate, dollar, hash, ये सबको। और इसके बाद दोस्तों न्यूमेरिकल यहाँ पर फिल करके आप अपना पासवर्ड को बना सकते हैं। जैसे ही आप सारे डिटेल्स को फिल करने के बाद गेट ओटीपी के ऊपर क्लिक करते हैं तो जो आपका इस पोर्टल में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होगा, इससे पहले जो आप मोबाइल नंबर को दिए थे वो मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। वही ओटीपी को फिल करने के बाद वेरीफाई ओटीपी के ऊपर क्लिक करने के बाद आप सक्सेसफुली इस पोर्टल में रजिस्ट्रेशन हो सकते हैं। और यहाँ पर लिखकर आ जाएगा registered successful in e Kalyan, your login details are send to register mobile number, यानी कि इसका जो लॉगिन डिटेल्स रजिस्ट्रेशन नंबर है
वो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर या फिर रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पे सेंड कर दिया गया है। आप उस ईमेल आईडी पे आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और आईडी पासवर्ड को देख सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर बैक आ जाना है और बैक आने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर इसी पोर्टल पर आने के बाद स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन पोस्ट मैट्रिक 2023-24 यहाँ पर जो फर्स्ट लिंक देखने को मिल रहा है, आपको यही स्टूडेंट लॉगिन वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। और आप जैसे ही उसके ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं आपको थोड़ा सा पॉपअप आएगा। यहाँ पर स्टूडेंट लॉगिन 2023-24, यहाँ पर पोस्ट मैट्रिक विद इन स्टेट और यहाँ पर आउटसाइड स्टेट का लॉगिन करने के लिए ऑप्शन दे रहा है। आपको यहाँ पर विद इन स्टेट जो भी आप हैं उसको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे और उसके ऊपर क्लिक कर देंगे। आप जैसे ही उसके ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देखते हैं स्टूडेंट लॉगिन का जो पेज है वो यहाँ पर खुल करके ओपन हो गया है। और इसी पेज से आप अपना यहाँ पर मोबाइल नंबर को फिल करके और पासवर्ड को फिल करने के बाद कैप्चा को फिल करके और लॉगिन कर सकते हैं, या फिर आप अपना ईमेल से भी लॉगिन कर सकते हैं। आप जैसे ही सब कुछ डिटेल्स को फिल करने के बाद लॉगिन के ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देखते हैं कुछ इस तरीके से आपको अगला पेज देखने को मिलेगा, जो कि ऊपर में आपका सब कुछ डिटेल्स दिया हुआ रहेगा। इसके बाद यहाँ पर एकेडमिक ईयर 2023-24, इसके बाद यहाँ पर देखते हैं post matric within state renewal या फिर एप्लीकेशन 2023-24 रजिस्ट्रेशन। आपको यहाँ पर अप्लाई ऑनलाइन का जो साइड में ऑप्शन देखने को मिल रहा है, आपको इसी ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है।
जैसे ही आप उसके ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कुछ इस तरीके से आपका फॉर्म खुलकर ओपन हो जाएगा। यहाँ पर फर्स्ट में पूछा जा रहा है मैट्रिक पास टाइप, यानी कि यहाँ पर आपको टाइप को सिलेक्ट कर लेना है और इसके बाद मैट्रिक एडमिट कार्ड का जो सीरियल नंबर होता है वो नंबर को यहाँ पर फिल कर लेंगे। और इसके बाद यहाँ पर मैट्रिक पास ईयर, कब आप टेंथ क्लास को पास किए थे वो यहाँ पर ईयर को फिल कर लेंगे। और इसके बाद यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ ऑटोमेटिक आपका फिल हुआ किया हुआ रहेगा जब आप पहले ही फिल कर चुके थे रजिस्ट्रेशन टाइम। दोस्तों यहाँ पर आप लोग को बताना चाहता हूँ, जिस भी यहाँ पर ऑप्शन में स्टार मार्क्स लगा हुआ है उस स्टार मार्क्स का उस फॉर्म को यहाँ पर फिल करना जरूरी है, मैंडेटरी है। जिसमें स्टार मार्क्स नहीं लगा हुआ है वो ऑप्शनल है, आप उसको छोड़ सकते हैं या फिर भर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग देखते हैं नीचे में दिया हुआ है जेंडर, और जेंडर यहाँ पर ऑलरेडी आपका सिलेक्टेड रहेगा, क्योंकि दोस्तों आप जब रजिस्ट्रेशन कर रहे थे उस टाइम आपको जेंडर सेलेक्ट करने बोलता है, तो वहीं से आप जेंडर को सिलेक्ट कर लिए होंगे तो यहाँ पर ऑटोमेटिक सिलेक्टेड हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर नीचे स्क्रॉल डाउन करने के बाद पर्सनल डिटेल्स यहाँ पर अप्लीकेंट नेम यहाँ पर बोला जा रहा है, और उसके बाद पेरेंट्स आर अलाइव और नोट, यानी कि आपका माता पिता जीवित हैं या नहीं, यहाँ पर यस नो में जवाब दे देना है। इसके बाद क्या आप
अभिभावक के साथ रहते हैं, यस या नो यहाँ पर फिल कर लेना है। इसके बाद फादर नेम को फिल करना है, फैमिली इनकम क्या है उसको यहाँ पर फिल कर लेना है, जितने का भी आपका इनकम सर्टिफिकेट बना हुआ होगा वो यहाँ पर फिल कर लेना है। और उसके बाद कैटेगरी को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है, आप O B C, S C, S T, ये डब्ल्यू एस क्या है आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद email I D, mobile number fill करने के बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कुछ इस तरीके से अगला पेज खुलकर ओपन हो जाएगा। सारी डिटेल्स फिल करने के बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कॉलेज डिटेल्स, यानी कि आपका कॉलेज का जो भी डिटेल्स है वो यहाँ पर फिल करेंगे। आपका जो कॉलेज है वो कौन सा स्टेट में है वो यहाँ पर स्टेट को सेलेक्ट कर लेंगे। और स्टेट सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों वो स्टेट के कौन सा डिस्ट्रिक्ट में आपका कॉलेज है वो यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट को भी सिलेक्ट करना है, तो यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट कर लेंगे। और इसके बाद नीचे में देख सकते हैं कॉलेज, यानी कि वो डिस्ट्रिक्ट में जितने भी कॉलेज होगा वो सारे कॉलेज यहाँ पर खुलकर ओपन हो जाएगा। आप अपना कॉलेज को सिलेक्ट कर लेंगे और इसके बाद यूनिवर्सिटी बोर्ड यहाँ पर फिल कर लेंगे। और अगर आपका कॉलेज का ईमेल आईडी और या फिर मोबाइल नंबर होगा तो ऑटोमेटिक यहाँ पर सिलेक्टेड हो जाएगा। और इसके बाद कॉलेज एडमिशन नंबर, यानी कि दोस्तों यहाँ पर आप लोग को बताना चाहता हूँ कॉलेज एडमिशन नंबर में आपका जो रोल नंबर होगा वही यहाँ पर एडमिशन नंबर होता है, तो इसको यहाँ पर फिल कर लेंगे। और इसके बाद कॉलेज एडमिशन डेट, जब आप कॉलेज में एडमिशन करवाते हैं वो यहाँ पर डेट को फिल करना है। इसके बाद कौन सा आप कोर्स में हैं वो कोर्स को यहाँ पर सेलेक्ट करना है। इसके बाद करंट ईयर, आप कौन सा ईयर में अभी आप हैं उसको सेलेक्ट कर लेना है। और इसके बाद स्कॉलरशिप टाइप को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। दोस्तों यहाँ पर आप लोग को बता देना चाहता हूँ, अगर आप हॉस्टल में रह करके पढ़ाई करते हैं, हॉस्टलर अगर आप हैं तो यहाँ पर हॉस्टलर को सिलेक्ट कर लेना है। अगर आप डेली कॉलेज करते हैं, डेली क्लास करते हैं तो यहाँ पर डे स्कॉलर को सिलेक्ट कर लेना है। अगर आप हॉस्टलर सेलेक्ट करते हैं तो जो आपका हॉस्टल का नाम होगा उसको यहाँ पर फिल कर लेना है। और इसके बाद जो आपका हॉस्टल जिस डिस्ट्रिक्ट में होगा वो डिस्ट्रिक्ट को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। और इसके बाद यहाँ पर हॉस्टलर एडमिशन डेट यहाँ पर फिल कर लेंगे। जब आप हॉस्टल में एडमिशन करवाए थे वो यहाँ पर डेट को फिल कर लेंगे। अगर आप डे स्कॉलर हैं तो यहाँ पर डायरेक्टली डे स्कॉलर को फिल करने के बाद, सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोग देखते हैं लास्ट ईयर क्लास डिटेल्स, यानी कि दोस्तों यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि जिस क्लास में अभी आप हो उससे लास्ट ईयर का जो यहाँ पर डिटेल्स है, लास्ट ईयर क्लास का डिटेल्स है, वो डिटेल्स को यहाँ पर फिल करेंगे। जैसे कि अगर आप इंटर में हैं, अभी आप इलेवेंथ में हैं और टेंथ क्लास पास किए हैं तो टेंथ क्लास का डिटेल्स यहाँ पर फिल करना है। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग को डिवीजन सेलेक्ट कर लेना है। और इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं और लास्ट ईयर स्टूडेंट क्लास, यानी कि आपका लास्ट स्टूडेंट क्लास कौन सा है उसको यहाँ पर फिल कर लेंगे। इसके बाद डिवीजन को सेलेक्ट करना है और यहाँ पर last year exam total marks, यानी कि जो जैसे कि आप टेंथ क्लास पास किए थे तो उसमें टोटल मार्क्स कितना था और उसमें से आप कितना ऑब्टेन किए हैं उसको भी यहाँ पर फिल करना है, marks obtain in last year में। तो यहाँ पर आप लोग को बताना चाहता हूँ सारी डिटेल्स को यहाँ पर फिल करना है। जैसा कि दोस्तों यहाँ पर आप लोग को बताना चाहता हूँ, अगर आप बीएससी फर्स्ट ईयर में अभी आप हो और इसके बाद इससे इंटर पास किए हो, आईएससी पास किए हो, तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग को बताना चाहता हूँ कि आईएससी में टोटल मार्क्स 500 का होता है, तो यहाँ पर टोटल मार्क्स 500 यहाँ पर फिल कर देंगे। और फिर यहाँ पर मार्क्स ऑब्टेन यहाँ पर पूछा जा रहा है तो 500 मार्क्स में आप कितना मार्क्स लाए हो वो मार्क्स को यहाँ पर फिल कर लेना है। दोस्तों अब समझ में आ गई आप लोग को। तो यहाँ पर इसी तरीके से आप अपना लास्ट ईयर क्लास डिटेल्स को अच्छे तरीके से फिल कर लेना है। इसके बाद कम्युनिकेशन एड्रेस, यानी कि दोस्तों जो आपका स्टेट होगा, डिस्ट्रिक्ट होगा, पिन कोड होगा, एड्रेस होगा, सारी डिटेल्स यहाँ पर अच्छे तरीके से फिल कर लेंगे अपना डिटेल्स को।
एड्रेस को फिल करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं परमानेंट एड्रेस, यानी कि दोस्तों यहाँ पर आप लोग जो ऊपर में फिल किए थे वही डिटेल्स को यहाँ पर भी फिल कर सकते हैं, उससे कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पर आते हैं अपलोड डॉक्यूमेंट में। दोस्तों यहाँ पर आप लोग को बताना चाहता हूँ, फर्स्ट में दिया हुआ है only JPG format up to एक एमबी, यानी कि जितने भी डॉक्यूमेंट को आप यहाँ पर अपलोड करेंगे वो सारी जेपीजी इमेज का यहाँ पर एक एमबी से कम होना चाहिए, एक एमबी तक अलाउड है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं नीचे में दिया हुआ है फोटो, स्टूडेंट फोटो को यहाँ पर सेलेक्ट करके अपलोड करना है फोटो को। जैसे आप फोटो अपलोड करते हैं तो नीचे में देख सकते हैं रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट, यानी कि निवास प्रमाण पत्र जो होता है वो यहाँ पर उसको अपलोड कर देना है। और उसके बाद उसका सर्टिफिकेट नंबर, रेफरेंस नंबर जो होता है उसको यहाँ पर फिल कर लेना है। और उसका डेट, जब आप इशू डेट होता है उसका रेफरेंस नंबर का, उसको यहाँ पर फिल करना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर कास्ट सर्टिफिकेट को अपलोड करना है, उसका रेफरेंस नंबर को फिल करना है। इसके बाद उसका डेट, इशू डेट को यहाँ पर फिल करना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देखते हैं ये सब डिटेल्स फिल करने के बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे और जैसे ही आप नीचे स्क्रॉल डाउन करते हैं तो यहाँ पर आप देखते हैं इनकम सर्टिफिकेट, इनकम सर्टिफिकेट का यहाँ पर अपलोड कर देना है। और इसके बाद उसका भी सर्टिफिकेट नंबर और उसका डेट, ये इशू डेट उसको भी सिलेक्ट करना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं नीचे में कॉलेज बोनाफाइड सर्टिफिकेट, यानी कि यहाँ पर आप लोग को बताया जा रहा है जो आपका कॉलेज में बोनाफाइड सर्टिफिकेट मिलता है उसको यहाँ पर अपलोड कर देना है। जैसे ही आप ये सब सारी डिटेल्स अपलोड करने के बाद स्टूडेंट प्रीवियस ईयर मार्कशीट, यानी कि जैसे कि आप अभी आप बीएससी में हैं तो आईएससी का इंटर का आपको यहाँ पर मार्कशीट को अपलोड कर देना है। और इसके बाद दोस्तों यहाँ पर सारे डॉक्यूमेंट को यहाँ पर अच्छे तरीके से अपलोड कर लेंगे और जितने भी फॉर्म था उसको अच्छे तरीके से फिल कर लेंगे और फिल करने के बाद मिला लेंगे। और इसके बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं नीचे में जो कैप्चा दिया हुआ है उस कैप्चा को फिल कर लेंगे और इसके बाद नीचे में प्रीव्यू का ऑप्शन दिया हुआ है वही प्रीव्यू के ऊपर क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप प्रीव्यू के ऊपर क्लिक कर लेते हैं तो दोस्तों आपका एक फॉर्म खुलकर ओपन हो जाएगा, एप्लीकेशन प्रिंट है वो यहाँ पर एप्लीकेशन प्रिंट आपका खुलकर ओपन हो जाएगा और उसको आपको अच्छे तरीके से मिला करके प्रिंट आउट निकलवाना है। और प्रिंट आउट निकलवा करके आपको फादर से या फिर मम्मी से किसी से भी आपको एक साइन करवाना है, उसी पे एप्लीकेशन प्रिंट पे साइन करवा करके और अपना साइन खुद का करेंगे साइन। और सिग्नेचर करने के बाद दोस्तों फिर से उसी को और यहाँ पर एक एमबी से कम जेपीजी फॉर्मेट में बना करके और इमेज को यहाँ पर अपलोड कर देना है। और जैसे ही आप अपलोड कर लेते हैं तो फिर से फाइनली लास्ट में सबमिट का ऑप्शन खुलकर ओपन हो जाएगा और आप अच्छे तरीके से डॉक्यूमेंट को मिलाने के बाद सभी डॉक्यूमेंट्स को अच्छे तरीके से अपलोड कर लेंगे और अपलोड करने के बाद फाइनल सबमिट कर देंगे दोस्तों। और जैसे ही आप फाइनल सबमिट कर लेते हैं तो आपका जो स्कॉलरशिप का फॉर्म है वो फाइनल सबमिटेड सक्सेसफुली हो जाएगा, आपका उसमें फॉर्म भरा जाएगा।
तो दोस्तों यही था Jharkhand e kalyan scholarship new session 2023-24 का फॉर्म फिलअप करने का शुरू से लास्ट तक फुल प्रोसेस। अगर आपको इस वीडियो में किसी भी तरह का कोई भी प्रॉब्लम आया हो तो आप हमें इस वीडियो में कमेंट करके बता सकते हैं। और इस तरह का इन्फॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो में बस यही बताना था। आशा है कि आप लोगों को बहुत अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा होगा तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं फिर किसी और इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। Thank you, thanks for this video. तब तक के लिए बाय बाय।